Hey guys, what's up? I hope आप सभी लोग ठीक होंगे। मेरा नाम है किरण। तो यार देखो, वैसे तो ये जो अप्रैल का मंथ है ये स्मार्टफोन्स के मामले में काफी ज्यादा ढीला गया हुआ है। इस अप्रैल के महीने में कहने को सिर्फ और सिर्फ हमें OnePlus eight series launch होते हुए दिखी है, बट ऑनेस्टली बोलूं तो इस अप्रैल के मंथ के लिए काफी सारे स्मार्टफोन्स लाइंड अप थे। कंपनीज ने होल्ड कर दिए स्मार्टफोन क्योंकि ऑब्वियसली लॉकडाउन वाला पीरियड चला हुआ है। बट इसका मतलब ये नहीं है कि मई का मंथ भी खाली निकल जाएगा। आने वाला जो मई का मंथ है इसमें हम सभी लोगों को काफी कमाल के स्मार्टफोन्स लॉन्च होते हुए दिखेंगे। तो आज के इस वीडियो में मैं यही सब कुछ आप लोगों को बताने वाली हूँ। लेकिन मुझे पता है कि आप में से काफी सारे लोग ऐसे हैं जो कि ट्वेंटी थाउजेंड के नीचे की प्राइस में ही स्मार्टफोन लेना पसंद करते हैं और मेरे हिसाब से काफी जेन्युइन चीज भी है क्योंकि स्मार्टफोन्स पर ज्यादा पैसा वैसे भी नहीं खर्च करना चाहिए। ट्वेंटी थाउजेंड के प्राइस पॉइंट पर हर एक वो चीज मिल जाती है जो कहीं ना कहीं हम लोग एक टाइम पर फ्लैगशिप में एक्सपेक्ट करते थे। तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगी top five upcoming smartphones in the month of May under rupees twenty thousand. तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। तो अभी सबसे पहले जिस फोन के बारे में मैं बात करने वाली हूँ, एक्चुअली मैं यार देखो ऑनेस्टली बोलूँ तो मैं हर अपकमिंग के वीडियो में शायद ये लाइन बोलती होंगी कि इस फोन का वेट हमने पूरे दो हज़ार उन्नीस में किया है। एंड डेफिनेटली अभी ये जो अप्रैल का महीना था ना, इसमें ये फोन लॉन्च होने वाला था, लेकिन जो कुछ भी सर्कमस्टांसेस चल रहे हैं आप सभी के सामने अप्रैल में नहीं लॉन्च हो पाया। बट मई के मंथ में ये फोन डेफिनेटली लॉन्च होगा और मैं जिस फोन के बारे में बात कर रही हूँ वो है honor nine x pro। काफी ताबड़तोड़ चिपसेट होने वाला है इस फोन के अंदर, किरिन आठ सौ दस प्रोसेसर के साथ आएगा। ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप है, अड़तालीस मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा है, सोलह मेगापिक्सल का पॉपअप सेल्फी कैमरा है। काफी अच्छे स्पेसिफिकेशंस है। बस देखने वाली बात यह होगी कि आखिर किस प्राइस में ऑनर इस फोन को इंडिया में लॉन्च करता है। बट हाँ, इतना जरूर बोलूंगी कि अगर आप ऑनर के किसी फोन का वेट कर रहे हो जहां पे अच्छा खासा चिपसेट देखने को मिले, then definitely आप इस फोन का आराम से वेट कर सकते हो। बाकी आगे बढ़ने से पहले बस एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूंगी, क्योंकि यार मैंने देखा है कि आप में से काफी लोग वीडियोस तो देख लेते हो, लाइक वगैरह भी कर देते हो, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब करना भूल जाते हो। तो अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर से कर लीजिएगा ताकि आगे भी इसी तरह की वीडियोस आपको देखने को मिलती रहे। बट खैर, अभी अगर हम अपने अगले स्मार्टफोन के बारे में बात की जाए तो ये आ रहा है इन्फिनिक्स की तरफ से, infinix hot nine. और एक्चुअली में ना इन्फिनिक्स ने अपने ट्विटर हैंडल पे एक छोटा सा teaser kind of a video भी डाल दिया था, जहां से इतना तो हिंट लग रहा था कि ये स्मार्टफोन हमें अप्रैल के मंथ में देखने को मिल जाता। बट अगेन जैसा कि आप सबको पता ही है जो कुछ भी चल रहा है उसकी वजह से ये फोन भी हमें मई के मंथ में डेफिनेटली देखने को मिलेगा। और हाँ, बता देती हूँ कि ये जो infinix hot nine है ना, ये इंडोनेशिया में लॉन्च हो चुका है। क्वाड कैमरा सेटअप के साथ ये स्मार्टफोन दिया गया है, पंच होल डिस्प्ले है, पांच हजार एम एच की बैटरी है, लेकिन जो प्रोसेसर है वो है मीडियाटेक का हीलियो ए ट्वेंटी फाइव।
मैं बहुत ज्यादा क्यूरियस हूँ बस ये जानने के लिए कि आखिर ये स्मार्टफोन जब इंडिया में आएगा तो कौन से चिपसेट के साथ आएगा। I really hope कि MediaTek Helio A twenty five जैसा चिपसेट हमें इंडिया में ना देखने को मिले, कोई अच्छा चिपसेट देखने को मिले। देखते हैं किस चिपसेट के साथ आता है। बस इतना बता देती हूँ, दस हजार की नीचे की प्राइस में infinix hot nine हम लोगों को इंडिया में देखने को मिलने वाला है। तो दस हजार के नीचे की प्राइस का कोई फोन एक्सपेक्ट कर रहे हो then definitely इसको आप अपनी लिस्ट में कंसिडर कर सकते हो। वैसे अभी अगर आगे बढ़ा जाए और बात की जाए अगर हमारे अगले स्मार्टफोन के बारे में, तो ये स्मार्टफोन लॉन्च होगा Realme की तरफ से। एंड आप सभी लोगों को पता ही होगा यार कि Realme एक ऐसा ब्रांड है ना जो कि काफी ज्यादा एक्टिव है और हर महीने एक दो स्मार्टफोन तो लॉन्च करता ही करता है। बट अभी जिस फोन के बारे में मैं बात करने वाली हूँ ना, ये है realme x three. Realme X two का सक्सेसर भी आप बोल सकते हो। और बता देती हूँ, कुछ दिन पहले ये स्मार्टफोन ना वैसे टेना पर भी स्पॉट किया गया था, जहां से काफी कुछ स्पेसिफिकेशंस के हिंट लगे थे। सबसे पहला तो ये कि थर्टी what का फास्ट चार्जर होने वाला है, चार हज़ार सौ एम एच की बैटरी होगी, six point five seven inches की डिस्प्ले देखने को मिलेगी। एंड बताया जा रहा है कि इस बार ये smartphone MediaTek Dimensity eight hundred chipset पर बेस्ड होने वाला है। काफी पावरफुल चिपसेट बताया जा रहा है। बट बता देती हूँ कि यार ये जो Realme X series होती है ना, इसके कैमरा सेटअप काफी ज्यादा कमाल के होते हैं। एक्स टू में हम लोगों को सिक्सटी फोर मेगापिक्सल के साथ क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिला था। इस बार देखने वाली बात होगी कि किस तरह के कैमरा सेटअप देखने को मिलते हैं और कितने मेगापिक्सल्स के देखने को मिलते हैं। बट हाँ, जहां तक बात रही प्राइस की, तो डेफिनेटली ट्वेंटी थाउजेंड के नीचे की प्राइस में ही देखने को मिलेगा। लेकिन मैं बोलना चाहूंगी कि अगर आप लोग एक अच्छे कैमरास वाला स्मार्टफोन का वेट कर रहे हो ना, then definitely आपको ये फोन अपनी लिस्ट में रखना ही चाहिए अच्छे कैमरास के लिए। तो वैसे किसी महीने में अगर Realme का स्मार्टफोन लॉन्च हो जाए और Redmi का स्मार्टफोन ना लॉन्च हो, ये एकदम इम्पॉसिबल सिचुएशन है। अगर Realme अपना फोन लॉन्च कर रहा है ना किसी मंथ में, तो Redmi का भी फोन डेफिनेटली लॉन्च होगा। अभी कौन सा फोन लॉन्च होने वाला है मई के मंथ में Redmi का? एक्चुअली में बताया जा रहा है कि redmi note nine launch हो सकता है। आपने देखा होगा कि मार्च के महीने में redmi note nine Pro और redmi note nine Pro Max launch हुए थे। वैसे बता देती हूँ, जो Max था ना वो अभी तक सेल पर नहीं गया है, मई के मंथ में वो भी सेल पर चला जाएगा, तो आप उसको भी परचेज कर सकते हो। बट जहां तक बात रही redmi note nine की, तो अभी ये स्मार्टफोन टेना पर स्पॉट किया गया है, जहां से काफी कुछ स्पेसिफिकेशंस फोन के पता लग गए हैं। पंच होल डिस्प्ले बताई जा रही है, क्वाड कैमरा सेटअप होंगे, लेकिन जो फिंगरप्रिंट स्कैनर है वो पीछे की तरफ होने वाला है। Four thousand nine hundred twenty M H की बैटरी हो सकती है, ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव what की फास्ट चार्जिंग के सपोर्ट के साथ। कहा जा रहा है MediaTek के Helio G eighty chipset के साथ आ सकता है। एंड अगर आपने देखा होगा तो अभी जो redmi note nine series है ना, इसका प्राइस काफी ज्यादा एग्रेसिव रखा है Redmi ने। देखने वाली बात ये होगी और जिसके लिए मैं सबसे ज्यादा क्यूरियस हूँ वो ये कि आखिर redmi note nine का प्राइस क्या रखता है Redmi।
ये तो आने वाले टाइम पर ही पता लगेगा। बट आपको क्या लगता है क्या प्राइस होने वाला है इस स्मार्टफोन का, और अगर ये फोन लॉन्च होता है तो क्या वाकई में आप इस फोन में इंटरेस्ट रखते हो? ये सारी चीजें आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर से बताना। खैर अभी अगर आगे बढ़ा जाए और बात की जाए हमारे अगले स्मार्टफोन्स के बारे में, तो यार ऑनेस्टली बोलूँ तो ये स्मार्टफोन्स का ना दो बार लॉन्च डिले हो गया है। पहले मार्च में के महीने में लॉन्च होने वाले थे, उसके बाद अप्रैल ट्वेंटी फर्स्ट को इनका लॉन्च डेट रखा, वापस से लॉन्च डिले हो गया है। बट डेफिनेटली अब मई के मंथ में तो फाइनली लॉन्च हो ही जाएंगे। और मैं यहाँ पर बात कर रही हूँ realme narzo ten A और realme narzo ten के बारे में। I hope आप सभी लोगों को अभी तक तो इन फोन के स्पेसिफिकेशन शायद से पता लग ही चुके होंगे, नहीं भी पता है तो एक बार बता देती हूँ। जो टेन ए है वो MediaTek Helio G seventy के साथ आएगा और जो टेन है वो MediaTek Helio G eighty chipset के साथ देखने को मिलेगा। दोनों में पाँच हज़ार एम एच की बैटरी होने वाली है, दोनों के अंदर एच डी प्लस डिस्प्ले होगी। टेन के अंदर आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी के साथ नॉर्मल दस वॉट का चार्जिंग मिलेगा, उसके अंदर अट्ठारह वॉट की फास्ट चार्जिंग मिल जाएगी realme narzo ten के अंदर। तो हाँ, काफी सही स्मार्टफोन्स है, आप डेफिनेटली इन फोन का भी आराम से वेट कर सकते हो। एक दस हज़ार के नीचे की प्राइस में रहेगा और एक का प्राइस दस ग्यारह हज़ार के आसपास होने वाला है। तो ये भी आप अपनी लिस्ट में डेफिनेटली रख सकते हो अगर आपको इस प्राइस रेंज के स्मार्टफोन्स लेना पसंद है तो। बाकी इन सब के अलावा आई I mean mean, जो अभी मैंने आप लोगों को फोन बताया है वो उन सबका प्राइस ट्वेंटी थाउजेंड के नीचे ही होने वाला है। बट इन सब के अलावा ऐसा भी बोला जा रहा है कि सैमसंग की तरफ से भी एक स्मार्टफोन हमें मई के मंथ में देखने को मिलेगा और मोस्ट प्रोबेबली ये सैमसंग गैलेक्सी एम सीरीज का फोन होने वाला है, एम फिफ्टी वन। क्या स्पेसिफिकेशंस होंगे ये तो आने वाले टाइम पर ही पता लगेगा, बट हाँ आएगा जरूर एक फोन सैमसंग की तरफ से। और भी स्मार्टफोन्स है, मैं वो बोलूंगी कि उनका प्राइस बीस हजार के नीचे तो नहीं, अबाउट ट्वेंटी ही होंगे, इसलिए इस लिस्ट में शामिल नहीं करें। बट हाँ, poco f two के काफी ज्यादा र्यूमर्स और ऐसे न्यूज वगैरह निकल के आ रही है, तो आप बोल सकते हो poco f two या फिर पोको ब्रांडिंग की तरफ से एक ना एक स्मार्टफोन तो डेफिनेटली लॉन्च होगा मई के मंथ में। इसी के साथ साथ वीवो वी नाइनटीन भी लॉन्च होने वाला है मई के मंथ में ही, और साथ ही में शाओमी का जो Mi ten है ये भी मई के मंथ में ही लॉन्च होगा। तो हाँ, मैंने यहाँ पर ट्राई किया है कि मैं आपको ट्वेंटी थाउजेंड के नीचे के सारे स्मार्टफोन्स बताऊं। I hope इस वीडियो से आपको काफी कुछ आइडिया लग गया होगा कि आपके लिए अंडर ट्वेंटी थाउजेंड कौन सा स्मार्टफोन सबसे बेस्ट होने वाला है और किसका आपको वेट करना चाहिए। बाकी यार इस वीडियो से अगर आपको थोड़ी भी हेल्प मिली हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर से करिएगा और मैं आपको मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।